नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation Bharat में राकेश। झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए आज सत्रह सीटों पर वोटिंग होनी है। मतदान की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है। शाम पांच बजे तक मतदान की जो प्रक्रिया है वो चलेगी। आपको बता दी चले कि इनमें से बारह सीटों पर जो वोटिंग की जो प्रक्रिया है वो तीन बजे तक ही संपन्न मानी जाएगी। बाकी बची सीटों पर पांच बजे तक मतदान जारी रहेगा। इस सिलसिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोगों से अपील कर चुके हैं कि झारखंड की जनता झारखंड के विकास के लिए बढ़ चढ़कर जो लोग हैं वो आगे हैं और लोकतंत्र के इस हिस्सा में अपनी भूमिका जरूर दे। और साथ ही साथ उन्होंने लोगों से अपने पक्ष में यानी कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोटिंग की अपील भी की है।
झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए आज यानी कि 12 दिसंबर को तीसरे चरण में 17 सीटों पर वोटिंग शुरू हो गई है। इस दौरान राज्य के कुल आठ जिलों में मतदान होंगे। रांची, हटिया, कांके, रामगढ़ और बरकट्टा में शाम पांच बजे तक मतदान होगा। वहीं शेष बारह सीटों के पोलिंग स्टेशनों पर शाम तीन बजे तक वोटिंग होगी। झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए आज यानी कि 12 दिसंबर को तीसरे चरण में 17 सीटों पर वोटिंग शुरू हो गई है। इस दौरान राज्य के कुल आठ जिलों में मतदान होंगे। रांची, हटिया, कांके, रामगढ़ और बरकट्टा में शाम पांच बजे तक मतदान संपन्न होगा। वहीं शेष बारह सीटों के पोलिंग स्टेशनों पर शाम तीन बजे तक वोटिंग होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से वोटिंग के लिए अपील भी की है। उन्होंने कहा कि झारखंड में तीसरे चरण का मतदान आज होगा, अधिक से अधिक संख्या में मतदान करें। इसके साथ ही उन्होंने अपने युवा दोस्तों से विशेष रूप से मतदान करने का आग्रह भी किया, जिससे तेरह दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत मतदान हुआ। उन्होंने बताया कि नौ बजे तक कोडरमा में दस दशमलव दो शून्य, बरकट्टा में पंद्रह दशमलव नौ शून्य, बरही में तेरह दशमलव जीरो आठ शून्य, बड़कागांव में तेरह दशमलव सात शून्य मतदान हो पाया है। सबसे पहले मतदान करने वालों में पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय और रांची की झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी महुआ मांझी शामिल थी। इस चरण में छप्पन लाख से अधिक मतदाता तीन सौ नौ उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला करेंगे। चुनाव आयोग ने इन सीटों पर शांतिपूर्ण, निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से चुनाव कराने के लिए सारी तैयारियां की है और मतदान के लिए लगभग चालीस हजार चुनाव कर्मी तैनात किए गए। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने बताया कि इन सत्रह सीटों के लिए कुल सात हजार सोलह मतदान केंद्र बनाए गए। इन मतदान केंद्रों में कुल छप्पन लाख अठारह हजार दो सौ सड़सठ मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। इन मतदाताओं में उनतीस लाख सैंतीस हजार नौ सौ छिहत्तर पुरुष, छब्बीस लाख अस्सी हजार दो सौ पाँच महिला, छियासी ट्रांसजेंडर और एक लाख चौवालीस हजार एक सौ तिरपन नए मतदाता हैं। इनके अलावा अस्सी साल से अधिक आयु के तिरपन हजार पाँच सौ सोलह और छह लाख तीन हजार सात सौ चौवन दिव्यांग मतदाता हैं।
और Nation Bharat में खबरों का सिलसिला जारी है। खबरों में अपडेट बने रहने के लिए आप देखते हैं Nation Bharat. साथ ही हमारे वीडियोस को आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।